Excel में हम अगर चार्ट बनाना चाहते हैं तो वह शीट के बहुत से सेल्स में आ जाता है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि हमारा जो भी सिलेक्टेड डेटा का चार्ट है वह केवल एक ही सेल में आए। तो इसके लिए हम स्पार्क लाइन का यूज़ करते हैं, जिसके ज़रिए हम लाइन चार्ट, कॉलम चार्ट और win/loss chart बना सकते हैं। ये हमारे पास डेटा दिया गया है, ये जितना भी है ये डेटा है। अगर हम इसका चार्ट बनाते हैं तो इस सारे डेटा का चार्ट बन के आ जाता है। हम ये चाहते हैं कि ये जो मोहित नेम है इसकी ये सेल्स है, ये आगे सेल्स हुई है, तो इसका हम चार्ट बनाना चाहते हैं। ये चार्ट हम लाइन चार्ट ये भी बना सकते हैं, कॉलम चार्ट ये भी बना सकते हैं, या win/loss chart ये भी बना सकते हैं। तो इनको हम यहाँ पे समझेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लाइन चार्ट बनाएंगे। ये मोहित नेम है, इसके आगे यहाँ पे सेल्स हुई है, तो इसका हम यहाँ पे चार्ट बनाएंगे। इस सेल में, एक ही सेल में इसका चार्ट बनाएंगे। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये देखो जहाँ पे हमने चार्ट बनाना है वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद यहाँ पे स्पार्क लाइंस ग्रुप में जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद अब हमें पहले क्या करना है, पहले हमें लाइन चार्ट बनाना है। तो हम यहाँ पे लाइन यहाँ पे क्लिक करेंगे। Choose the data that you want. हमने क्या करना है, डेटा को चूज़ करना है जिसका हमने चार्ट बनाना है। तो हमें ये रेंज सेलेक्ट करनी है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये रेंज सेलेक्ट करनी है। ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक हमने रेंज सेलेक्ट की। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ये रेंज आ जाएगी, बी थ्री से लेके ई थ्री तक रेंज यहाँ पे आ गई। अब आगे हमने यहाँ पे क्लिक रखा हुआ है, तो इसके नीचे है लोकेशन रेंज। तो लोकेशन रेंज अपने आप ही यहाँ पे आ जाएगी क्योंकि हमने यहाँ पे क्लिक रखा हुआ है। तो ये यहाँ पे एफ थ्री, ये देखो एफ कॉलम है और थ्री रो है, तो इसमें ये चार्ट बनेगा। ये अपने आप ही यहाँ पे आ गई। आने के बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, यहाँ पे लाइन चार्ट किसका बन के आएगा, ये जो डेटा है जो हमने सेलेक्ट किया हुआ है। यहाँ पे ओके पे क्लिक किया, तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो डेटा है इस डेटा का चार्ट यहाँ पे लाइन चार्ट यहाँ पे बन के आ गया है। तो इस तरह से हम यहाँ पे लाइन चार्ट इसको बना सकते हैं। अगर ये नीचे दिया गया डेटा, जितना भी डेटा है ये, इन सभी का हमें चार्ट चाहिए तो हम क्या करेंगे, इनको बार-बार ऐसे नहीं करेंगे, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको नीचे ड्रैग करेंगे। ये देखो ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद ये सभी का यहाँ पे लाइन चार्ट बन के आ जाएगा। ये देखो सभी का यहाँ पे लाइन चार्ट बन के आ गया।
आने के बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ये देखो, जैसे हम यहाँ पे ब्लैंक में क्लिक कर रहे हैं तो ये सारा यहाँ पे चला गया, सेलेक्ट चला गया। लेकिन यहाँ पे फर्स्ट पे हमने क्लिक किया तो ये सारा सेलेक्ट हो रहा है। It means ये ग्रुप हो गया है, ये ग्रुप बन गया है। ये देखो यहाँ पे दिया गया है अनग्रुप, ये जो सारा बना हुआ है ये ग्रुप में बन गया है। अगर हम इसको अनग्रुप करेंगे तो ये जो डेटा है ये अनग्रुप हो जाएगा। ये देखो इसको अनग्रुप किया तो अनग्रुप करने पे ये एक ही सेल यहाँ पे सेलेक्ट हो रहा है। अब जो भी हम कमांड अप्लाई करेंगे एक ही सेल के लिए अप्लाई होगी। अगर हमें ये ग्रुप में चाहिए तो फिर हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद ये देखो फिर ये ग्रुप में बन गया। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ये सारा ग्रुप में बन जाता है। ये स्पार्क लाइन टूल पे ये डिज़ाइन टैब यहाँ पे बन गया है। डिज़ाइन टैब की ये रिबन है नीचे। इसके बाद यहाँ पे स्पार्क लाइन में है एडिट डाटा। एडिट डाटा जब हम यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे जैसे edit group location and data. अगर हम एडिट ग्रुप एंड लोकेशन को एडिट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक करेंगे, edit spark line dialog box यहाँ पे आ जाएगा। इसमें हम ये choose the data that you want, data range, यहाँ पे डेटा रेंज हम ये हमने यहाँ पे पहले से ये सेलेक्ट की हुई है ई एट तक, ये बी थ्री से लेके ई एट तक, ये देखो ये बी थ्री यहाँ से लेके ये ई एट, ये देखो ई कॉलम है और एट ये रो है, यहाँ तक हमने ये रेंज सेलेक्ट की हुई है। सपोज करो हमें ये सेवन और एट ये रो यहाँ पे नहीं चाहिए, हमें यहाँ तक चाहिए, सिक्स तक चाहिए, तो हम इसको चेंज भी कर सकते हैं। देखो इसको चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ई एट लिखा हुआ है, यहाँ पे हम लिखेंगे ई सिक्स, यहाँ पे हमने एट की जगह सिक्स लिखा, ये सिक्स लिखा। सिक्स लिखने के बाद लोकेशन रेंज एफ सिक्स तक हमें ये चार्ट चाहिए, बाकी सेवन और एट नहीं चाहिए, तो हम यहाँ पे लोकेशन रेंज पे भरेंगे एफ सिक्स, यहाँ पे सिक्स लिखेंगे, ये सिक्स लिखा। लिखने के बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो रेंज हमने सेलेक्ट की उस रेंज का यहाँ पे डेटा बन के आ गया। ये देखो ई सिक्स तक हमने लिया तो ये ई सिक्स तक ये लाइन चार्ट ये बन के आ गया। तो इस डेटा को हम एडिट भी कर सकते हैं अगर एडिट करना चाहें तो। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो ये ग्रुप बना हुआ है इसको अनग्रुप करते हैं, पहले अनग्रुप पे जाएंगे, ये अनग्रुप हो गया, ये एक ही सेल यहाँ पे सिलेक्ट है। अब हम इसका ग्राफ चेंज करना चाहते हैं तो इसको कैसे करेंगे। सपोज करो हमें ये जो ग्राफ बना हुआ है ये बी थ्री से लेके ई थ्री तक है। हम ये चाहते हैं कि हमारे पास ये बी थ्री और सी थ्री, यही चार्ट यहाँ पे बन के आए। तो हम क्या करेंगे, इसको करने के लिए यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडिट डेटा पे जाएंगे और यहाँ पे एडिट सिंगल स्पार्क लाइन डेटा यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो रेंज सारी यहाँ पे सेलेक्ट होके आ गई, लेकिन हमें क्या चाहिए, ये बी थ्री और सी थ्री, बाकी ये नहीं चाहिए, डी थ्री नहीं चाहिए, ई थ्री का डेटा नहीं चाहिए। ये सभी का यहाँ पे डेटा इस टाइम यहाँ पे बन के आया हुआ है, लेकिन हमें बी थ्री और सी थ्री का चाहिए। तो हमने यहाँ पे रेंज भर दी बी थ्री और इसके बाद सी थ्री, तो इन दोनों सेल का डेटा का चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। ये देखो ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो चार्ट है बी थ्री और ये सी थ्री, इनका यहाँ पे लाइन चार्ट बन के आ गया। तो इस प्रकार हम यहाँ पे डेटा को एडिट कर सकते हैं। अगर फिर से ये सभी पे चाहिए तो हम क्या करेंगे, या फिर यहाँ पे एडिट डेटा पे जाएंगे। एडिट डेटा पे जाने के बाद यहाँ पे एडिट सिंगल स्पार्क लाइन डेटा यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फिर हम, हम यहाँ पे ई थ्री करेंगे। ये बी थ्री से लेके ई थ्री तक हमने डेटा यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद ओके किया। ओके करने के बाद ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक ये डेटा सेलेक्ट हो गया है। सेलेक्ट होने के बाद यहाँ पे लाइन चार्ट ये बन के आ गया। इसके बाद ये जो माइनस में सेल है इसको हम यहाँ पे डिलीट करेंगे। ये डिलीट कर दी। ये जो यहाँ पे लाइन चार्ट बन के आया है ये इन दोनों सेल का लाइन चार्ट बन के आया है। अब हम ये क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे इस सेल पे। क्लिक करने के बाद फिर हम यहाँ पे डिज़ाइन टैब पे जाएंगे और यहाँ पे एडिट डेटा पे जाएंगे और हिडन एंड एम्प्टी सेल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है गैप, ये फर्स्ट जो है यहाँ पे गैप है, ये देखो ओके पे क्लिक किया तो यहाँ पे गैप है, ये ये दो वैल्यू है और इसके बाद ये गैप है। ये अगला चार्ट यहाँ पे नहीं बन के आया हुआ है, ये देखो आगे नहीं, ये गैप है यहाँ पे दिया गया है। तो गैप इसको अगर हम यहाँ पे ये देखो फिर हम यहाँ पे जाएंगे एडिट डेटा और यहाँ पे हिडन एंड एम्प्टी सेल यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद जीरो, यहाँ पे जीरो पे हम इसको क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। ये देखो ये जो दो वैल्यू थी ये इनका चार्ट यहाँ तक बना था। अब हमने यहाँ पे जीरो लिया तो जीरो लेने से क्या होगा, ये वैल्यू यहाँ पे इसने जीरो मानी तो ये ग्राफ जो है ये डाउन हो गया, यहाँ पे जीरो पे आ गया। इसके बाद ये वैल्यू है आगे तो इसका ग्राफ यहाँ पे फिर यहाँ पे बन गया। इसके बाद अगला ऑप्शन हम यहाँ पे लेंगे एडिट डेटा पे जाएंगे, हिडन एंड एम्प्टी सेल यहाँ पे जाएंगे और अगला है यहाँ पे connect data points with line, यहाँ पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये कनेक्ट हो जाएगा।
तो इसमें ये जो वैल्यू है, ये देखो, ये दो वैल्यू यहाँ पे, ये फर्स्ट वैल्यू है, ये सेकंड वैल्यू है, और इसको इसने यहाँ पे कनेक्ट किया हुआ है, और ये जो अगली लाइन यहाँ पे आई हुई है, ये है, ये वैल्यू यहाँ पे आई हुई है। ये करने के बाद फिर हम यहाँ पे ये जो सेल है ये नेगेटिव में यहाँ पे लिखेंगे, जैसे यहाँ पे कुछ भी लिख दी माइनस फाइव फोर्टी, ये सेल हमने यहाँ पे लिखी। लिखने के बाद यहाँ पे क्लिक किया तो इस रेंज का ये सारा चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। आने के बाद फिर हम इसको नीचे ड्रैग करेंगे तो सभी का चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। ये देखो सभी का चार्ट यहाँ पे बन के आ गया। अगर हम इसकी टाइप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे दिए गया है टाइप। टाइप पे यहाँ पे ये जो चार्ट बना हुआ है ये लाइन चार्ट बना हुआ है। अगर हम इसको कॉलम चार्ट बनाना चाहते हैं इसी को, तो हम यहाँ पे कॉलम पे क्लिक करेंगे। ये देखो ये कॉलम चार्ट यहाँ पे बन जाएगा। अगर हम इसको win/loss chart बनाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे विन लॉस, तो ये विन लॉस यहाँ पे चार्ट बन के आ जाएगा। इसको हम यहाँ पे लाइन चार्ट ही रखेंगे, ये आगे हम करेंगे कॉलम और विन लॉस का, यहाँ पे हम इसको लाइन चार्ट ही रखेंगे। इसके बाद आ गया है शो ग्रुप। शो ग्रुप में यहाँ पे दिया गया हाई पॉइंट। अगर हम इस लाइन चार्ट का हाई पॉइंट देखना चाहते हैं कि कौन सा इसमें हाई पॉइंट है, तो इसको हम देखना चाहते हैं तो हम हाई पॉइंट यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद ये देखो रेड कलर में यह आ जाएगा कि ये हाई पॉइंट है। तो ये देखो फर्स्ट का ये हाई पॉइंट ये है, ये फर्स्ट की ये वैल्यू है फर्स्ट, और सेकंड वैल्यू जो है ये है जो कि सबसे ज़्यादा है 5894, ये यहाँ पे हाई पॉइंट है। तो यहाँ पे ये देखो ये रेड कलर में ये आ गया है। इसी प्रकार ये दूसरे की है, इसी प्रकार ये तीसरे की है। ये देखो जहाँ जहाँ पे हाई वैल्यू है वहाँ पे ये रेड कलर यहाँ पे शो कर रहा है। अगर हम इसको रेड कलर में नहीं बताना चाहते हैं, किसी और कलर में बताना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे जाएंगे मार्कर कलर, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद हाई पॉइंट यहाँ पे क्लिक करेंगे। हाई पॉइंट क्लिक करने के बाद कौन सा कलर चाहिए, जैसे सपोज करो ग्रीन में हमने इसको शो करना है तो ग्रीन पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो हाई पॉइंट जो है ये शो होगा ग्रीन कलर में। इसके बाद यहाँ पे हम हाई पॉइंट नहीं चेक करना चाहते हैं, हमने क्या यहाँ पे चेक करना है लो पॉइंट कि लो वैल्यू कौन सी है, तो हम यहाँ पे लो पॉइंट पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो लो वैल्यू यहाँ पे जो आएगी ये लाइन चार्ट की ये शो करेगी। तो यहाँ पे लो वैल्यू कौन सी है, ये माइनस फाइव फोर जीरो, ये यहाँ पे लो वैल्यू है। तो ये देखो यहाँ पे आ गया ये।
इस प्रकार दूसरे की कौन सी है, ये देखो दूसरे की ये है लो वैल्यू, तो यहाँ पे आ गया है। अगर लो वैल्यू इसका भी है, अगर हम ये कलर चेंज करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे मार्कर कलर यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे लो पॉइंट यहाँ पे दिए गया है, इसका कलर सपोज करो हमने ब्लैक में करना है तो यहाँ पे ब्लैक पे क्लिक करेंगे तो ये ब्लैक में यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद नेगेटिव पॉइंट हम यहाँ पे चेक करना चाहते हैं कि नेगेटिव पॉइंट वो कहाँ कहाँ पे है, तो हम यहाँ पे इसको चेक करेंगे, नेगेटिव पॉइंट्स को चेक करेंगे। तो नेगेटिव पॉइंट्स कहाँ कहाँ पे लिखे हुए हैं, ये देखो एक तो ये है नेगेटिव पॉइंट माइनस फाइव फोर जीरो, ये देखो यहाँ पे ये शो कर रहा है रेड कलर में। इसके बाद कहाँ पे नेगेटिव पॉइंट है, तो ये देखो दूसरे में नहीं है, तो ये दूसरे में यहाँ पे लाइन चार्ट में नहीं आया हुआ है। अब तीसरे में है तो तीसरे में ये देखो ये वैल्यू है माइनस वन फोर फाइव, तो यहाँ पे ये नेगेटिव पॉइंट ये शो कर रहा है। इसके बाद कहाँ पे है नेगेटिव वैल्यू, ये यहाँ पे दी गई है, ये देखो सेकंड वैल्यू यहाँ पे दी गई है, ये नेगेटिव वैल्यू यहाँ पे है। इसके बाद कहाँ पे है नेगेटिव वैल्यू, ये अगले में भी है, यहाँ पे ये नेगेटिव वैल्यू है, ये देखो। इसके बाद अगले में नहीं है तो यहाँ पे लाइन चार्ट ये बना हुआ है। तो जहाँ जहाँ पे हमने नेगेटिव वैल्यू लिखी हुई है वहाँ वहाँ पे ये शो कर देगा कि यहाँ यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू लिखी हुई है। अगर इसका भी नेगेटिव वैल्यू का अगर हम कलर चेंज करना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे मार्कर कलर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये फर्स्ट दिया गया है नेगेटिव पॉइंट्स, और इसके बाद कौन सा कलर चाहिए, जैसे यहाँ पे येलो चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये सारा यहाँ पे येलो में हो जाएगी, नेगेटिव जहाँ पे हमने लिखा हुआ है वो कलर शो कर रहा है येलो में। इसके बाद फिर हम इसको अनचेक करेंगे नेगेटिव वैल्यू को। अगर हम ये चेक करना चाहते हैं कि फर्स्ट पॉइंट बताओ तो यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट पे हम इसको चेक करेंगे तो ये कलर यहाँ पे आ जाएगा। अगर इसका भी फर्स्ट पॉइंट का कलर हमने चेंज करना है तो हम फिर मार्कर कलर यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे दिया गया फर्स्ट पॉइंट और यहाँ पे कौन सा कलर चाहिए, जैसे ये पर्पल कलर ये चाहिए तो ये देखो, तो ये देखो यहाँ पे पर्पल कलर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद हमें लास्ट पॉइंट इसको हमने देखना है तो हम इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद ये देखो ये लास्ट पॉइंट है, तो लास्ट पॉइंट ये रेड कलर में आ रहे हैं, इसको भी हम यहाँ पे मार्कर कलर पे जाके इसको चेंज कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट पॉइंट इसको भी हम यहाँ पे अनचेक करेंगे। इसके बाद है आगे मार्कर, तो ये देखो मार्कर जो है हर एक लाइन के पॉइंट को हाईलाइट करेगा। देखो अगर इसका कलर हमने चेंज करना है तो फिर हम यहाँ पे मार्कर कलर पे जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे मार्कर पे जाएंगे, कौन सा कलर चाहिए, जैसे हमें ये कलर चाहिए डार्क ब्लू, तो ये देखो डार्क ब्लू में ये आ जाएगा। इसके बाद आ गया है यहाँ पे स्टाइल, इसका स्टाइल अगर हमने चेंज करना है तो ये सारे यहाँ पे स्टाइल दिए गए हैं। सपोज करो हमें ये स्टाइल इसमें चाहिए तो इस स्टाइल में हो जाएगा, या और चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो बहुत से यहाँ पे स्टाइल दिए गए हैं। जैसे ये चाहिए हमें तो यहाँ पे क्लिक किया, इस स्टाइल में आ जाएगा। या और चाहिए, जैसे इसमें चाहिए तो ये कलर, तो ये स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा। तो स्टाइल अगर हमने चेंज करना है तो लाइन चार्ट का स्टाइल हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आ गया है स्पार्क लाइन कलर। ये जो लाइन है, ये जैसे ये स्पार्क लाइन लाइन दी गई है, इसका हमने कलर चेंज करना है तो ये कलर हम यहाँ पे जाके चेंज कर सकते हैं। इस पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे, ग्रीन कलर ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये जो लाइन है इसका कलर जो है ग्रीन में चेंज हो जाएगा। अगर ये लाइन मोटाई में चाहिए तो हम यहाँ फिर यहाँ पे जाएंगे स्पार्क लाइन कलर, और इसके बाद यहाँ पे वेट पे हम कौन सा ये जैसे कोई भी यहाँ पे हम चूज़ करेंगे, जैसे सपोज करो ये हमने चूज़ की तो ये देखो इस लाइन में ये बन के आ जाएगा। तो यहाँ पे हम स्पार्क लाइन की मोटाई भी यहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आगे है एक्सिस, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे मोर बटन पे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद हम इन्हीं को रहने देंगे, जैसे जर्नल एक्सिस टाइप, इसके बाद ऑटोमेटिक, ये vertical axis, minimum value options, इसमें हम इसी को जो रहने देंगे, automatic for each spark line, और vertical axis maximum value option में हम इसी को रहने देंगे, automatic for each spark line. तो ये हमने यहाँ पे इन्हीं को चेक रहने दिया यहाँ पे। इसके बाद अगर हम ये लाइन चार्ट सारे को क्लियर करना चाहते हैं तो हम सारे को सिलेक्ट करेंगे। सारे को सिलेक्ट करने के बाद डिज़ाइन टैब पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद क्लियर यहाँ पे जाएंगे और clear selected spark lines group, ये सारा ग्रुप ये यहाँ से क्लियर हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन पे क्लिक किया तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सारा यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो इसको हम अंडू करते हैं, वापस लाएंगे यहाँ पे, कंट्रोल जेड प्रेस किया, ये वापस आ गया। अगर हम एक को क्लियर करना चाहते हैं, ये केवल सिंगल को यहाँ पे क्लियर करना चाहते हैं, तो इसके लिए क्या करेंगे, डिज़ाइन टैब पे जाएंगे, क्लियर यहाँ पे जाएंगे और clear selected spark line, selected ये जो सिलेक्ट है सेल इसी को क्लियर करना है तो हम फर्स्ट पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये क्लियर हो जाएगा।
इसके बाद फिर हम इसको अंडू करेंगे, वापस लाएंगे, ये वापस आ गया। इसके बाद यह हमारा लाइन चार्ट का हो गया। इसके बाद आगे करेंगे हम कॉलम चार्ट। तो कॉलम चार्ट को करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, हमें ये कॉलम चार्ट यहाँ पे चाहिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद फिर हम यहाँ पे कॉलम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये डेटा रेंज बता रहा है कि किसका हमने कॉलम चार्ट बनाना है, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे। इसका हमने कॉलम चार्ट बनाना है, ये रेंज यहाँ पे सेलेक्ट होके आ जाएगी। और ये लोकेशन रेंज जहाँ पे हमने क्लिक किया हुआ है ये यहाँ पे आ गई। आने के बाद हम क्या करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये कॉलम चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। आने के बाद फिर हम इन सभी वैल्यूज़ का चार्ट यहाँ पे कॉलम चार्ट बनाना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे इसको ड्रैग करेंगे नीचे। ये देखो ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद ये सभी का यहाँ पे कॉलम चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। ये देखो सभी का यहाँ पे कॉलम चार्ट ये बन के आ गया है। आने के बाद अगर इसको भी हम यहाँ पे एडिट करना चाहते हैं, एडिट डेटा, जैसे हमने यहाँ पे लाइन चार्ट पे किया वैसे ही यहाँ पे दिया गया है एडिट डेटा। इस डेटा को भी हम यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। अगर ये कॉलम चार्ट है, अगर हमें बोला जाता है कि इसको लाइन चार्ट में करो, तो यहाँ पे हम टाइप पे जाएंगे, लाइन पे जाएंगे, ये देखो लाइन चार्ट बन जाएगा। अगर विन लॉस पे करो तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये विन लॉस में आ जाएगा। लेकिन हम यहाँ पे कॉलम चार्ट पे ही हम यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे तो ये कॉलम चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हम ये चेक करना चाहते हैं कि इसका जो हाई पॉइंट है वो कौन सा है, तो हम यहाँ पे शो ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे हाई पॉइंट इसको चेक करेंगे। ये रेड में ये जो चार्ट बता रहा है, ये बता रहा है कि ये जो है ये हाई वैल्यू है। ये देखो ये सेकंड है तो ये सेकंड हाई वैल्यू है यहाँ पे। ये फर्स्ट यहाँ पे दी गई है हाई वैल्यू, तो ये यहाँ पे फर्स्ट में आ गया। ये फर्स्ट यहाँ पे दी गई है तो ये फर्स्ट में ये हाई वैल्यू है। इसके बाद ये है, इसके बाद इसकी ये है हाई वैल्यू, इसके बाद ये हाई वैल्यू है। तो ये हाई वैल्यू यहाँ पे शो कर रही है। इसी तरह अगर हम इस रेड कलर में ये हाई वैल्यू नहीं देखना चाहते हैं, किसी और कलर में देखना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे मार्क कर कलर यहाँ पे जाएंगे, हाई पॉइंट पे जाएंगे और इसका कलर चेंज करना है। जैसे सपोज करो ग्रीन में, तो ग्रीन पे करेंगे, ये ग्रीन में यहाँ पे कलर आ जाएगा। तो इसी प्रकार यहाँ पे अगर हम हाई पॉइंट नहीं चेक करना चाहते हैं, लो पॉइंट करने हैं, तो यहाँ पे लो पॉइंट पे क्लिक करेंगे। तो लो पॉइंट पे ये देखो, ये जो लो पॉइंट है ये वैल्यू यहाँ पे दी गई है, रेड में आ रही है। ये देखो जो भी ये रेड में आ रही है ये बता रही है कि यहाँ पे लो पॉइंट है ये।
तो इसका भी कलर चेंज करना है तो फिर हम यहाँ पे मार्कर पे जाएंगे और लो पॉइंट पे जाएंगे, ये कलर चेंज हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे इसको अनचेक करेंगे। अगर हम यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट्स ये चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो नेगेटिव पॉइंट कौन कौन से हैं ये देखो, एक तो ये है तो ये इसका यहाँ पे चार्ट बना हुआ है। इसके बाद ये है तो ये यहाँ पे आ रहा है रेड कलर में। इसके बाद ये है तो ये यहाँ पे शो कर रहा है, ये देखो। इसके बाद ये तो इसके यहाँ पे रेड कलर में ये शो कर रहा है। तो जहाँ जहाँ पे हमने नेगेटिव वैल्यू लिखी हुई है वहाँ पे ये रेड कलर में ये शो करेगा। इसके बाद इसको अनचेक किया। अनचेक करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट पे इसको चेक किया, फर्स्ट पॉइंट रेड कलर में शो कर रहा है ये। इसके बाद लास्ट पॉइंट चेक करना है, यहाँ पे इसको अनचेक किया फर्स्ट पॉइंट को, लास्ट पॉइंट पे क्लिक किया तो ये लास्ट पॉइंट शो कर रहा है। इसके बाद इसको अनचेक किया। इसके बाद यहाँ पे स्टाइल दिया गया है, अगर कॉलम चार्ट ये स्टाइल हमने चेंज करना है, जैसे इसमें करना है तो इसमें हो जाएगा, या इसमें करना है तो इसमें हो जाएगा, या और ये स्टाइल सभी दिए गए हैं जिसमें भी हमें ये जो भी हमें यहाँ पे स्टाइल चाहिए उस पर हम क्लिक करेंगे वही स्टाइल आ जाएगा। सपोज करो हमें ये स्टाइल चाहिए तो इस स्टाइल में ये बन के आ जाएगा। इसके बाद आगे यहाँ पे दिया गया है स्पार्कलाइन कलर। ये जो कलर है अगर ये हम चेंज करना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, कौन सा कलर चेंज करना है, जैसे यहाँ पे ये कलर चाहिए तो ये कलर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आगे हम यहाँ पे win/loss chart ये बनाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे कहाँ पे इसको बनाना चाहते हैं यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमें चाहिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे, विन लॉस पे जाएंगे। विन लॉस पे जाने के बाद यहाँ पे डेटा रेंज सेलेक्ट करेंगे, ये डेटा रेंज इसका हमें चार्ट चाहिए। यहाँ पे ये रेंज आ जाएगी। रेंज आने के बाद यहाँ पे हमने क्लिक किया हुआ है, यहाँ पे चार्ट चाहिए, लोकेशन रेंज यहाँ पे ऑटोमेटिक ही सेलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे win/loss chart बन के आ गया। तो ये रेड कलर है वहाँ पे शो करेगा जहाँ पे हमें लॉस हो रहा है। तो लॉस यहाँ पे हमें हुआ है, ये देखो ये वैल्यू लिखी हुई है, लॉस कहाँ पे हुआ है, ये माइनस फाइव फोर जीरो यहाँ पे लॉस हो रहा है, तो ये रेड कलर यहाँ पे शो कर रहा है। इसी प्रकार अगर हम ये लॉस देखना चाहते हैं और कहाँ पे हुआ है, इसको ड्रैग करेंगे। ड्रैग करने के बाद ये देखो सेकंड में हमें लॉस नहीं हुआ है। अब थर्ड में जाएंगे, यहाँ पे लॉस हुआ है माइनस वन फोर फाइव, यहाँ पे लॉस हुआ है। इसके बाद ये आगे लॉस कहाँ पे हुआ है, यहाँ पे लॉस हुआ है, तो ये रेड कलर में शो कर रहा है माइनस फोर वन फोर, यहाँ पे लॉस हुआ है। इसके बाद अगली वैल्यू में लॉस हुआ है, ये देखो माइनस वन वन जीरो, यहाँ पे लॉस हुआ है। इसके बाद आगे लॉस नहीं हुआ है, तो यहाँ पे रेड कलर नहीं आया हुआ है। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि लाइन चार्ट कैसे बनाया जाता है, कॉलम चार्ट कैसे बनाया जाता है, win/loss chart कैसे बनाया जाता है, इसके बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।